हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। FREEDOM FROM HOSPITAL doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को HOSPITAL जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉ दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉ दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel FREEDOM FROM HOSPITAL में। हम में से कोई कभी भी नहीं जाना चाहता अस्पताल। दोस्तों, वो कहते हैं ना कि तीन जगह कभी भी इंसान जाना नहीं चाहता है। वो एक है अस्पताल, दूसरा है आपका कोर्ट कचहरी पुलिस स्टेशन वगैरह, तीसरा है कोई कभी श्मशान कब्रिस्तान वगैरह भी नहीं जाना चाहता है जब तक वो फील ना करे कि अब उसका कोई और आगे कुछ होने वाला नहीं। ये सब जगह पे इंसान जाना नहीं चाहता, मगर क्या है कारण? नंबर एक है हमारे अंदर की एग्रेशन, दूसरा है कि लापरवाही, तीसरा है हमारी लैक ऑफ नॉलेज। ये तीन चीज़ याद रखें। ये तीन कमी के कारण हमको ये तीनों जगह जाना पड़ता है जीवन में कभी ना कभी। बचना चाहिए। हम कोशिश करते हैं आपको अस्पताल से दूर रखने के लिए, यानी FREEDOM FROM HOSPITAL की जो सपना है उसको साकार करने के लिए हम एक प्रयास जारी रखें। उसी प्रयास का जो स्वरूप है, आज का जो एपिसोड है, ये एपिसोड आपको URIC ACID से दोस्तों बचाएगा, JOINT PAIN से बचाएगा, घुटने दर्द से बचाएगा, हील पेन एंकल पेन से दोस्तों बचाएगा, कमर दर्द गर्दन दर्द सबसे आपको मुक्ति मिलेगी दोस्तों, तनाव कम होगी दोस्तों, ब्लड प्रेशर कम रहेगी, उसके साथ साथ आपका हाजमा ठीक होगा, CONSTIPATION भी दोस्तों बिल्कुल न्यूट्रलाइज हो जाएगी। अगर आप सही ढंग से एक एक शब्द पे ध्यान दोगे, पूरी वीडियो को देखोगे, समझोगे, फिर अमल में लाओगे। आधा अधूरा स्किप करके जो लोग देखते हैं उनको आधा अधूरा ही प्राप्त होती है, कभी-कभी तो जीरो प्राप्ति। यानी हंड्रेड परसेंट एफर्ट लगाओगे, जैसे मैं लगा रहा हूँ हंड्रेड परसेंट, तो आपको प्राप्ति भी हंड्रेड परसेंट होगी। नाइन्टी नाइन परसेंट का फॉर्मूला हमेशा आउटपुट दोस्तों जीरो लाती है। इसलिए हजारों तरह का वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। आप अपना कन्फाइन करिए अपने माइंड को कि मुझे किसकी चैनल देखनी है, कौन मुझे मेडिकली सपोर्ट करेगा, किसमें टेक्निकलिटी है, किसमें ऑथेंटिक बातें हैं, वो आप अपना लॉजिकल और साइंटिफिक दिमाग का इस्तेमाल करिए। हजार ये वीडियो वो वीडियो स्कैटर्ड कर दोगे दिमाग को, लास्ट में पता चलेगा ये भी स्किप हुआ, वो भी स्किप हुआ, वो भी स्किप हो गया, ना घर के ना घाट के।
इसलिए जो मेरे मित्र हो, जो मेरे परिवार से जुड़े हुए हो, इस FREEDOM FROM HOSPITAL के साथ हो, वो बिना स्किप के 100% वीडियो देखोगे तभी मेरी थॉट प्रोसेस को समझ पाओगे। जब तक थॉट प्रोसेस नहीं समझोगे तब तक आपको वीडियो का लाभ नहीं होगा दोस्तों। इसी बात के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। यह है मेरे हाथ में देखो दोस्तों, साबूदाना का पानी, कि इसका इस्तेमाल कैसे करोगे कि ये सारी मुसीबत से आपको छुटकारा मिलेगी। इवन अब हार्ट डिजीज, कोरोनरी डिजीज जिसे कहते हैं, हार्ट अटैक वगैरह से बचने का उपाय भी इसके अंदर है दोस्तों। फीवर वगैरह में सबकी आदत है कि साबूदाना पहले ज़माने से डॉक्टर कहते थे कुछ ना हो तो साबूदाना बना के मरीज को दो, क्योंकि इजी टू डाइजेस्ट यानी डाइजेस्ट सिस्टम पे ऊपर ज़्यादा दबाव नहीं डालता है, हजम हो जाता है। दोस्तों बॉडी डिटॉक्सिफाइड हो जाएगी, शरीर और स्टमक जो है वो पूरा जहर से आपको मुक्त हो जाएगी और मुक्ति दिलाएगा आपका साबूदाने का पानी। इस्तेमाल कैसे करनी है? पहला होता है रात में आपको कांच के बाउल में कम से कम आधी मुट्ठी दोस्तों साबूदाना, चाहे छोटी हो या बड़ी हो, छोटी मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, आधी मुट्ठी कम से कम आपको भिगोनी है और जो ज़्यादा क्वांटिटी ले सकते हैं तो एक मुट्ठी का भी इस्तेमाल करिए। डेढ़ ग्लास दो ग्लास पानी में इसको भिगोना है और रात भर ऐसे रहने दें। सुबह उठ के उसको सीधे ग्राइंडिंग करें, ग्राइंडिंग करें, कपड़े छान करें, कपड़े में छान लें और उसको आराम से बैठ के पाँच मिनट लग के आराम आराम से खाली पेट उसको आपको पीना है। पीने के बाद आपको वॉशरूम जाना है दोस्तों, याद रखिए पीने के बाद वॉशरूम जानी है। जिन्हें DIABETES की शिकायत है, जिन्हें लगातार शुगर की समस्या है, जिन्हें मोटापे की समस्या है दोस्तों, उनको क्या करना है ना, जब आप साबूदाना आधी मुट्ठी या एक मुट्ठी जब रात में जब भिगाओगे तो इतना सा बड़ा दालचीनी उसमें डालनी है, उसी पानी में ही इसको भी डाल देना। और विंटर का समय हो तो आप दो ऐसे डाल सकते हो, गर्मी में एक डालिए। और जब सुबह इसको ग्राइंडिंग करोगे तो दालचीनी को भी उसमें ग्राइंडिंग कर लेना ना मॉर्निंग में। फिर उसको कपड़ा छान करिए या छन्नी में छान लीजिए और पियो। ज़बरदस्त दोस्तों लाभ, OBESITY खत्म, DIABETES शुगर लेवल दोस्तों न्यूट्रलाइज हो जाएगी, ब्लड प्रेशर तो पहले ही बताया हूँ नॉर्मल हो जाएगी। दवाई नहीं लोगे, सबसे अच्छी बात है दवाई नहीं लोगे, धीरे धीरे मेडिसिन छूटेगी, एक दिन में नहीं छूटने हैं। ऐसा नहीं कि ये तुरंत शुरू किया तो उधर दवाई छोड़ दिए। ऐसे बात पे भी मत जाइए कि हर चीज़ दोनों को बैलेंस करनी है आपको। दवाई धीरे धीरे छूटेगी, जब ये हावी होगा तो दवाई कमते जाएगा। अल्टीमेटली आप बीमार मुक्त होना चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों ये हो गया आपको समर में मैंने बताया। विंटर और जो बारिश का समय है दोस्तों, उस समय आप इस साबूदाने के जो पानी को हल्का गुनगुना करके आपको पीना है। गर्म पूरा नहीं करनी है, उबालनी नहीं है, सिर्फ थोड़ा गुनगुना करना है और उसको पियोगे, CONSTIPATION भी नहीं रहेगी दोस्तों। आपको बाकी जो समस्या मैंने जैसे बताया URIC ACID की खास करके समस्या दोस्तों इससे ठीक हो जाएगी। बहुत ही नेचुरल, बहुत ही बढ़िया तरीका है और शरीर आपका ठंडा रहेगा। बात और पीत समझो पहले, बात और पीत दोनों इससे कंट्रोल में आएगा। URIC ACID जब बढ़ता है तो किडनी के ऊपर जोर पड़ती है, किडनी को डिटॉक्सिफाइड कराएगा। URIC ACID ज़्यादा बढ़ने नहीं देगा, जोड़ों में इसको रुकने नहीं देगा, ब्लड प्यूरिफाइड कर देगा। और क्या चाहिए? टाइम टेस्टेड, जो कहता हूं टाइम टेस्टेड, सिर्फ किताबी बातें नहीं है या कोई इंटरनेट की खाली बात नहीं है। टाइम टेस्टेड, यूज किया गया, प्रयोग किया गया, रिजल्ट देखा गया, फिर बताया गया। तो URIC ACID से मुक्ति मिल गई। जॉइंट गाउट की प्रॉब्लम, जॉइंट की समस्या, आर्थराइटिस की बीमारी, सारे कंट्रोल में आ गए। शरीर में खिलखिलाता हुआ स्किन, ब्यूटी, ये सब निखर के आएगा दोस्तों। एक बात दोस्तों याद रखो, मेरी इस तरीके के हर टिप्स आपके बहुत काम में आएंगे। ऐसे ढाई हजार टिप्स दोस्तों मैंने अपनी किताब में रखा हूं। ये हिंदी वाली किताब है, मैं बार बार दिखाता हूं। आप किताब घर में रखो, रखो और रखो। ढाई हजार से ज्यादा टिप्स दोस्तों। आपको किसी डॉक्टर के पास बहुत ज्यादा जरूरत होने से जाना है, नहीं तो नहीं जानी है। घर में ही HOME REMEDIES की किताब आ गई, जिनके पास किताब होगी मुझे फोन करोगे, व्हाट्सअप करोगे और सलाह लोगे। फोन नहीं उठाता हूँ कई बारी, तो आप मुझे व्हाट्सअप में भेजना कि सारे किताब है हमारे पास, आप हमें पॉइंट बता दीजिए, मैं वो आपको व्हाट्सअप में पॉइंट भेज दूंगा, आप उस पॉइंट को उसी तरीके से स्टिमुलेट करना। बाकी आयुर्वेदिक रेमेडीज तो इसमें है ही है। तो दोस्तों ये हिंदी वाली किताब है और हमेशा मैं क्लियरली कहता हूँ पैंतीस सौ उसकी कॉस्ट है, कोई कंफ्यूजन मत रखें और ज़रूर घर किताब मंगाएं। हजारों तरह के हम खर्च कर जाते हैं, पता नहीं चलता। ज़िंदगी में एक बार ही मंगानी है दोस्तों। इक्यावन तरह का डिजीज अभी इसमें कवर्ड है। और ये इसका इंग्लिश वर्जन है, जो लोग हिंदी नहीं पढ़ पाते, कई इलाका है, कई स्टेट है, कई देश है, वो अंग्रेजी मंगाई है, सेम टू सेम। लगभग 600 पेज की किताब है और वेट इसकी दो किलो तीन सौ ग्राम के आसपास है। तो दोस्तों ये किताब आपके घर होना चाहिए, ये बीमारी को दूर में रखेगा।
और अभी ऐसे भी आप अवॉइड ही करनी चाहिए कि डायरेक्ट कंटैक्ट में, क्लोज कंटैक्ट में जाके अस्पताल का चक्कर लगाना। साल डेढ़ साल तो इसको माइंड सेट करके आप चलिए। किताब रहेगा, मैं दूर में रह के आपको गाइड करूंगा। Teleconsultation absolutely free of cost रहेगा, जिसके पास भी किताब रहेगी। तो उस मामले में भी आपने 2000 की बेनिफिट तो ऐसे भी हुआ, क्योंकि मैं उसी को हेल्प करूंगा जो मेरा बात मानता है। जो नहीं मानता है तो वो वीडियो देखे और वीडियो से जो सीखता है वो करे। ACUPRESSURE जो लोग ACUPRESSURE जो लोग सीखना चाहते हो और यहाँ आना नहीं चाहते हो, या दूर हो जाता है और लॉकडाउन की समस्या है या और कई समस्या है, तो दोस्तों ये आप देखो, मैंने पूरी 9 घंटे की ट्रेनिंग प्रोग्राम इसमें रखा हूँ। घर मंगाओ, ये भी online अमेज़न पे अवेलेबल है। 26 घंटे वाली जो है ट्रीटमेंट और ट्रेनिंग प्रोग्राम वो सिर्फ हमारे पास यहाँ पे, हम यहाँ से देते हैं। 9 आवर्स का ट्रेनिंग प्रोग्राम भी काफ़ी है, और online मंगाइए। 4500 ज़्यादा कॉस्टली नहीं है। 3 DVD इसमें 3-3 घंटे का है, 9 घंटा है। पूरी वर्कशॉप 8 ग्लोबल प्रोग्राम को हमने इसमें रखे हैं। तो आप घर बैठ के अपना सीख सकते हो। सीखो, जानो और अमल में लाओ तो तभी लाभ होगी। प्रयोग करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा। जो लोग किताब लिए वो भी कमेंट बॉक्स में डालिए कि आपको किताब कैसे लगा, आप इससे कैसे बेनिफिटेड हो रहे हो। तो दूसरों के ऊपर भी एक मोटिवेशनल एक ये हो जाता है कि वो भी मोटिवेटेड होता है। तो इसी बात के साथ दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।